हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। देखिए, आप लोग को पता है हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, मैं आपको पहले बता चुका था। तो आज डेट है ट्वेंटी और आपको पता है एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होना शुरू हो गया है। एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट ऑफ फरवरी से। तो जो सबसे पहला पेपर है जिसमें आता है सबसे पहले है political science, क्लियर। तो political science सबसे पहले राजनीति विज्ञान, क्लियर। तो हम क्या करने वाले हैं, जितने भी सब्जेक्ट है, चाहे राजनीतिक विज्ञान और कोई सब्जेक्ट मैं दिखाता हूँ, जैसे राजनीतिक विज्ञान, economics, sociology, history, home science और geography, तो इनका मैं क्या करूँगा, क्योंकि मॉडल सेंस सेट का आंसर सबसे पहले नहीं पता है हमें, क्योंकि बीपीएस सॉरी बीएसईबी ने नहीं दिया, Bihar board ने नहीं दिया ऐसा, क्लियर। तो हमें क्या करना है, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि हमें आंसर ढूंढना है और आंसर सही ढूंढना है। तो क्योंकि बहुत मैंने देखे यूट्यूब पे तो मिल नहीं रहे हैं, मतलब ऐसे नहीं कि कोई बना दिया। मैंने सोचा कि मैं करूँगा। और जैसे देखो, तो आप बोलोगे कि क्या एक ही मतलब एक सेट में पूरा कंप्लीट कर दूंगा, मतलब एक वीडियो में पूरा नहीं हो पाएगा इतना, मतलब एक वीडियो में, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, क्योंकि आपको लगता है दो घंटे तो समय लगते ही हमें करने में, तीन घंटे लगते हैं। तो मैं कुछ भी करूँगा तो टू our तो लगेंगे ही लगेंगे। तो कम से कम इसको क्या करूँगा मैं, फोर वीडियो में आएगा। और फोर वीडियो कितने आए मैं आज देखिए, आज है ट्वेंटी एथ, ट्वेंटी एथ और ट्वेंटी फर्स्ट को दो दिन में political science ख़त्म। उसके बाद ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री को हमारा नेक्स्ट सब्जेक्ट ख़त्म, जो कि जो भी एग्जाम में है दूसरा वाला होगा। तो ऐसे ही सारे हम ख़त्म कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, और जैसे ही हमारा ट्वेल्थ का ख़त्म होगा, टेंथ का हम लोग स्टार्ट कर देंगे। ओके, तो चलिए, Bihar board के जो भी स्टूडेंट है, आप प्लीज़ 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 शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस पर हमारे चैनल पर Bihar board के काफ़ी कम स्टूडेंट है। तो तो कोशिश कीजिएगा शेयर करने का, ताकि बहुत सारे लोगों तक पहुंचे, क्योंकि नहीं मिल रहा है। चलो तो शुरू करते हैं हमारा political science. पहले इस सीरीज में, इस लेक्चर में हम क्या कर डिस्कस करेंगे, इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं फर्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन, क्लियर। सबसे पहले क्वेश्चन आया आ, आएगा कैसे वो मैं बता दूं। क्वेश्चन पहले दो पार्ट में बटा हुआ है, ध्यान देना, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में सौ एमसीक्यू है, जिसमें से आपको करने हैं फिफ्टी, तो ये हुआ फिफ्टी मार्क्स का ही हो गया। उसके बाद बी में तीस पहले आपको किया है, जिसमें आपको दो दो नंबर का है क्वेश्चन, तीस दो नंबर का, तो इसमें से आपको पंद्रह करने हैं, तो पंद्रह इंटू टू, पंद्रह दूना तीस, तो तीस मार्क्स यहाँ पे आ गया। उसके बाद अगर बी में ही बात करते हैं, ये है A section A, section B यानी भाग बी में तीस क्वेश्चन है दो दो मार्क्स का। उसके बाद है आठ क्वेश्चन पाँच पाँच मार्क्स का। इसमें करने कितने? चार, फोर फाइव या ट्वेंटी, ट्वेंटी मार्क्स का ही हो गया। तो फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी जोड़ोगे तो हंड्रेड हो गया ना, तो समझ लिए। तो आज हम क्या करेंगे, एक दिन हमें डिस्कस करना ये वाला सारा, एक दिन डिस्कस करना है, ध्यान देना सौ एमसीक्यू है ना, तो हम तो पूरा करेंगे, तो सौ एमसीक्यू हम पूरा कर लेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मतलब देखो सौ एमसीक्यू में हम आज फिफ्टी एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, उसके बाद दूसरे क्लास में हम फिफ्टी करेंगे। क्लियर। थर्ड वीडियो में हम डिस्कस करें जिसमें थर्टी मार्क्स का, इसको एटलीस्ट देखा, ध्यान देना, मैं भले ही करूँ ना सारा, मैं कर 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 नहीं बताऊँ, लेकिन मैं बता दूंगा ये कहाँ पे मिलेगा और डिटेल में आपको समझा दूंगा एक एक कि क्या लिखना है इसमें। क्लियर। और सेम यही करूँगा क्योंकि इस समय लिख के बताना बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होगा और आपके पास मॉडल पेपर होगा ही होगा, आंसर वाला होगा ही होगा, तो मैं बता दूंगा कि ऐसे क्वेश्चन को टैकल कैसे करना है, क्या क्या लिखना है, बस ये बता दूंगा। क्लियर। तो दो वीडियो ही आएगी, तीन चार, चार वीडियो में हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो आपके पास बहुत से ऑप्शन हो जाएगा, काफ़ी क्वेश्चन इसी से टकराएंगे, आप देख लेना। क्लियर। तो शुरू करते हैं। कौन कौन सब्जेक्ट है हमें पता चल गया, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। और एमसीक्यू जब बता बताऊंगा तो मैं कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दे दूंगा, ध्यान देना। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या लिखा हुआ है, आपको वन टू हंड्रेड है, इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, एक ही करेक्ट है और आपको ओ एम आर सीट में भरने होते हैं। इसमें से हंड्रेड में से पचास पचास देखना आप आसानी आसानी से चुन लेना। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, भारत में एक हरी नागरिकता, इसका मतलब है भारत में सिंगल सिटीजनशिप किस देश से बोरो किया गया है, मतलब किस देश में पहले था, हमने बस उसको अडॉप्ट किया है। तो ये इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ये ध्यान देना, ये है ब्रिटेन, क्योंकि चाइना से हमने कुछ कॉपी नहीं किया, फ्रांस से जो कॉपी किया हो हमें पता है, लिबर्टी इक्वालिटी फ्रेटर्निटी, क्लियर हमें पता है। अमेरिका से काफ़ी कुछ कॉपी किया, जैसे फंडामेंटल राइट वगैरह चीज, प्रियम्बल वगैरह, प्रेसिडेंट वगैरह, ये सब ये सब हमने वहाँ से कॉपी किया। लेकिन बाकी सारे चीज़, इवन जो भी स्ट्रक्चरल, मतलब जो भी हम बोल सकते हैं पॉलिटिकल स्ट्रक्चर वाला चीज़ है ना, वो हमने ब्रिटेन से कॉपी किया। चलिए सेकंड क्वेश्चन है, ब्रिटेन आंसर है। अब देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, क्या लिखा हुआ है, भारतीय संविधान में का कौन सा अनुच्छेद, कौन सा आर्टिकल निर्वाचन का प्रावधान करता है। ध्यान देना, काफी काफी ये डिफिकल्ट क्वेश्चन हो जाता है, पता है कब, जब इसमें आपको आर्टिकल ऑप्शन में कुछ और देता, क्योंकि ऑप्शन में आर्टिकल क्या है 324, ये ये सब आर्टिकल है। आप इसको देखो, अगर इसमें आर्टिकल ऑप्शन होता है 324 से 329 के बीच, तो आप फंस सकते थे। पता है क्यों? क्योंकि इसमें क्या दिया है, which articles of the Indian constitution deals with the provision of election, क्योंकि इलेक्शन के प्रोविजन के लिए एक दो आर्टिकल नहीं है, जबकि 324 से तीन उनतीस तक छः आर्टिकल है, सात आर्टिकल है, जोड़ो ना, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, सात आर्टिकल है। लेकिन लेकिन जो 324 जो हमें आंसर देना है वो actually election commission of India का आर्टिकल है। Clear? Election commission of India. तो ये आप बोलोगे भैया ये सब ऑप्शन क्या है? ये सब ऑप्शन सीधा आप छाटिए, क्योंकि ये ऑप्शन है पार्ट 14, क्योंकि आपको पता है इलेक्शन कमीशन के बारे में, इलेक्शन कमीशन यानी इलेक्शन हमारे किस पार्ट में दिया हुआ है? पार्ट 5 में। आपको पता है 25 पार्ट है हमारे पूरे संविधान में, उसमें से पार्ट 15 में, सॉरी पार्ट 15 में दिया हुआ है इलेक्शन। और ये तीनों जो ऑप्शन है 320, 321 और 322, ये है पार्ट 14 के। तो पार्ट 14 में क्या दिया है? कुछ सर्विस है जो स्टेट और यूटी के, स्टेट और यूनियन के अंदर है ना, उस सर्विस की बात की गई है। तो हमारा करेक्ट आंसर ये वाला है। क्लियर? उसके बाद है भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, मतलब हु अपॉइंट, कौन अपॉइंट यानी नियुक्ति कौन करते हैं, कौन अपॉइंट करते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है। अपॉइंटमेंट का जितनी भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उनके अपॉइंटमेंट का काम राष्ट्रपति या प्रेसिडेंट साहब के पास ही होता है, कोई दिक्कत नहीं। कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, कोई भी, चाहे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो या जजेज हो, जजेज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, जजेज ऑफ हाई कोर्ट, सबको प्रेसिडेंट ही करते हैं। क्लियर? भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान किया गया है? तो थोड़ा इस पे एक नजर और दोहराते हैं। How many fundamental duties are provided in the Indian constitution. तो मैं आपसे अगर पूछता हूँ कि जो हमारा मूल संविधान था यानी ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन था जो कि 1959 49 में आ गया था, क्लियर, उन्नीस नवंबर, ट्वेंटी सिक्स नवंबर, क्लियर, तो इसमें कितना फंडामेंटल ड्यूटीज था? तो भाई मैं बोलूँगा जीरो, कोई भी नहीं था, क्योंकि फंडामेंटल ड्यूटी ऐड कब हुआ है? उन्नीस सौ छिहत्तर में। कौन सा संविधान में संशोधन किया था? कौन में? बयालीसवें। क्लियर है ना? तो अब कितने हैं? तो आप बोलोगे भैया जब 1976 में ऐड किया गया तो कितने फंडामेंटल ड्यूटीज थे उस समय? उस समय 10 थे, बाद में 2002 में एक और ऐड कर दिया गया, तो अब कितने हैं? 11। कोई दिक्कत नहीं, आगे चलते हैं। राज्य के संवैधानिक प्रमुख यानी कॉन्स्टिट्यूशनल हेड, जैसे आपने देखा कि यूनियन यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के हेड कौन है, सेंट्रल गवर्नमेंट के हेड कौन है, प्रेसिडेंट। उसी तरह राज्य के कौन है, राज्य के होते हैं गवर्नर। गवर्नर गवर्नर के पास एक तो देखो, एक तो हेड ऑफ स्टेट होते हैं यानी कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट होते हैं, और एक एजेंट होते हैं किसके, प्रेसिडेंट के। क्लियर? और गवर्नमेंट को कैसे अपॉइंट करना है इसका कोई संविधान में कुछ ऐसा विवरण नहीं दिया है, यानी इसको प्रेसिडेंट अपने मर्जी से अपॉइंट करते हैं।
यहाँ पे दिया हुआ है how many states have bicameral legislature. ध्यान देना, इसका आंसर कुछ अलग होता कब, जब, जब मतलब जब जम्मू एंड कश्मीर नहीं अलग हुआ था, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में भी बाई कैमरल लेजिस्लेचर थे। तो जम्मू एंड कश्मीर से जैसे ही बाई कैमरल लेजिस्लेचर हटा, जम्मू एंड कश्मीर आज़ाद हो गया, मतलब सॉरी दो पार्ट में बट गया, यूटी में, दो यूटी में जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख। तो अब वहाँ पे बाई कैमरल लेजिस्लेचर नहीं है। तो अब बाई कैमरल लेजिस्लेचर कितने में है? सिर्फ और सिर्फ सिक्स में। कौन कौन है याद कर लेते हैं, यूपी, Bihar, उसके बाद आंध्रा से अलग हुआ पार्ट कौन है? आंध्रा और तेलंगाना, उसके बाद महाराष्ट्र और उसके बाद कर्नाटका। यही ध्यान रखना है, कर्नाटका, महाराष्ट्र, आंध्रा और तेलंगाना, यूपी, Bihar. पहले जे एन के में भी था, जे एन के गया तो अब सिक्स है, पहले सेवन हुआ करता था। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखते हैं, किस इनमें से which of the following party, मतलब कौन सी राजनीतिक पार्टी का उदय भ्रष्टाचार विरोधी आंदोलन के परिप्रेक्ष्य में हुआ? Perspective of the anti corruption movement. Obviously हमें पता है, लो, मतलब लोक, लोकपाल बिल जो आने वाला था, लोकपाल बिल, क्लियर, कौन किया था? अन्ना हजारे जी ने मूवमेंट किया था। इसके बाद एक पार्टी बन के आई थी न्यू दिल्ली में जिसका नाम है आम आदमी पार्टी, तो आप, क्लियर। भारत के पहले कानून मंत्री, who was the first law minister of India, कौन से पहले लॉ मिनिस्टर थे? ऑब्वियसली बी आर अंबेडकर साहब। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद पहली फीमेल गवर्नर, पहली फीमेल गवर्नर, क्योंकि आपको पता है गवर्नर कहाँ से बनती है? गवर्नर बनती है कहाँ से, कहाँ से, कहाँ से, कहाँ से? स्टेट में बनती है, स्टेट में। तो पहली फीमेल गवर्नर है सरोजनी नायडू जी। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। आपसे पूछेगा सुचेता कृपलानी जी एक्चुअली पहली सीएम बनी थी। क्लियर। और अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहला, पहली महिला अध्यक्ष यानी president, first female president of United Nation General Assembly, जो आपको पता है यूनाइटेड नेशन जी जनरल असेंबली है, यूनाइटेड नेशन की छह सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी में, छह जो सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी है उसमें से एक है यूएनजीए। क्लियर, हर साल मीटिंग होती है, अभी सेवेंटी फिफ्थ हुआ था। तो उसके पहले फीमेल प्रेसिडेंट कौन है? ऑब्वियसली विजय लक्ष्मी पंडित, याद रखिए। किस देश के संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है, सबसे लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन किस देश का है? ऑब्वियसली हम सबको पता है हमारे अपने देश इंडिया। भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति, तो आपको बताना जितने हेड है समझ लो, इवन कॉन्स्टिट्यूशनल हेड जितने भी है सबका नियुक्ति राष्ट्रपति साहब खुद करते हैं, प्रेसिडेंट।
कौन से संविधान, आपको पता है अब तक हमारे देश में कितने अमेंडमेंट हो चुके हैं, कितने संविधान संशोधन हो चुके हैं? 104। क्लियर। और 104 में आपको बताना नगरीय स्थानीय स्वशासन यानी अर्बन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, इसके लिए अमेंडमेंट की कौन से अमेंडमेंट में एक्ट में किया गया? सेवेंटी फोर्थ। अब बोलोगे भैया सेवेंटी थर्ड कौन सा है? ये पंचायती राज के लिए है, पंचायती राज के लिए अमेंडमेंट किया गया था। क्लियर। अब ध्यान देना, व्हिच संविधान के किस पार्ट को soul of the Indian constitution बोलते हैं। इवन आपसे आर्टिकल बोलना तो आर्टिकल आप लगाना thirty second article. Clear. Soul के बारे में बोला कौन था? B R Ambedkar. Clear. और ये पार्ट कौन है? तो पार्ट है फंडामेंटल राइट है। कौन सी पार्ट है? पार्ट थ्री। क्लियर। कौन सा पार्ट है? ये है पार्ट फोर। आप देखो प्रियम्बल को सीधा सीधा बाहर कर सकते हो क्योंकि प्रियम्बल कोई पार्ट है ही नहीं। 25 जो पार्ट है उसमें प्रियम्बल है ही नहीं, प्रियम्बल एक अलग है, बस समझ लीजिए किसी पार्ट का पार्ट है ही नहीं। वैसे 20 जैसे 25 चैप्टर है ना, मान लेते हैं उस 25 चैप्टर का ये पार्ट है ही नहीं, ये अलग है बिल्कुल। पार्ट वन स्टार्ट होता है, जैसे पार्ट वन आपको पता है union and territory, part two citizenship, part three fundamental right, part four directive principle of state policy, part four A है फंडामेंटल ड्यूटीज, यही सब। कितने आर्टिकल है, कितने अनुच्छेद है, आर्टिकल को हिंदी में अनुच्छेद बोलते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में, यूनाइटेड नेशन के चार्टर में 111। क्लियर। यहाँ पे लिखा हुआ बहुत आसान क्वेश्चन है, किस प्रधानमंत्री ने मंडल आयोग के सिफारिशों को लागू किया? मंडल आयोग आपको पता है ओबीसी को रिजर्वेशन देने की बात करते थे, तो मंडल आयोग के सिफारिशों को लागू करने वाला कौन सा हमारे देश में प्रेसिडेंट है? ऑब्वियसली वीपी सिंह। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हिच प्राइम, ये तो हमने कर ही लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन नंबर, भारत का one zero third constitutional amendment, okay, कहाँ तक ये कर लिया। भारत के संविधान का जो वन जीरो थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, वन जीरो थर्ड आपको बता देता हूँ, इसमें बैकवर्ड क्लास के लिए पहले ही मिल चुका है। जो reservation of economic backward class है ना, उसकी बात करता है। तो आप बोलोगे भैया अभी तक कितने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुए हैं हमारे अपने देश में? तो वन जीरो फोर, एक सौ चार हो गए हैं, जिसमें एक सौ चारवां जो सबसे लास्ट है, जो एंग्लो इंडियन को रिजर्वेशन नहीं मिलता था दो सीट लोकसभा में या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, इसको हटाने की बात की गई है। क्लियर।
एक सेकंड, पेन क्यों नहीं चल रहा है भाई? हाँ आ गया। नेक्स्ट है अकाली दल, ऑब्वियसली बहुत फेमस, बहुत फेमस रीजनल पार्टी है of Punjab. Clear. Development with social justice, ध्यान देना, डेवलपमेंट यानी सिंपल डेवलपमेंट नहीं करना है भाई, समाज को न्याय भी दिलवाना है। समाज को न्याय कब दिलवाओगे? जब इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन होगा हमारे रिसोर्सेस का, रिसोर्सेस का। तो भारत विकास के साथ सामाजिक न्याय किस पंचवर्षीय योजना का पूर्व मुख्य उद्देश्य था? तो ऑब्वियसली फाइव ईयर प्लान आपको पता है, to, total twelve five year plan आया है, लेकिन 2017 के बाद फाइव ईयर प्लान अब नहीं आता है क्योंकि अब नीति आयोग आ गई है। नीति आयोग का अलग प्लान होता है, पंद्रह साल का, सात साल का, तीन साल का, वो हम अलग अलग पार्ट है। लेकिन ये है एक्चुअली ये पार्ट है किसका, वो मैं बता दे रहा हूँ। देखो एक्चुअल जस्टिस वर्ड तो actually seventh five year plan में यूज किया गया था, लेकिन यहाँ पे आप लगा सकते हो फिफ्थ फाइव ईयर प्लान, क्योंकि फिफ्थ फाइव ईयर प्लान का एम यही था, गरीबी हटाओ टाइप, तो आप लगा सकते हो सोशल जस्टिस वाला, हाँ इसको आप लगा सकते हो आराम से। ताशकंद का एग्रीमेंट आपको पता है 1965 का वॉर जो हमने जीता पाकिस्तान को हरा के, उसके बाद साइन किया गया था एक्चुअली लाल बहादुर शास्त्री जी ने की, की थी, क्लियर। और उसके बाद उनका डेथ हो गया था, आपको पता है। पंचशील एग्रीमेंट आपको पता है इंडो और चाइना ने साइन किया था, इंडिया और चाइना ने 1954 में। इसमें पाँच पॉइंट थे, इसमें नॉन इंटरवेंशन था, नॉन एग्री एग्रेशन था एक दूसरे के खिलाफ, पीसफुल कोएग्जिस्टेंस था, लेकिन नॉन अलाइनमेंट नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। ये एक एक्स्ट्रा ई दे दिया है, क्लियर। ये भी इंडिया और पाकिस्तान के बीच शिमला एग्रीमेंट, देखो क्लियर। तो आप एटलीस्ट एग्रीमेंट याद रखना कि कौन सा कब एग्रीमेंट हुआ इंडिया पाकिस्तान के बाद लड़ाई के बाद, तो एग्रीमेंट याद करना है। ये शिमला एग्रीमेंट एक्चुअली आपको पता है इंडिया पाकिस्तान ने लड़ाई लड़ी थी उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश को लिबरेट करवाने के लिए, मतलब एक्चुअली ईस्ट पाकिस्तान को लिबरेट करवाने के लिए, ये ईस्ट पाकिस्तान था वेस्ट पाकिस्तान, तो इसको आज़ादी दिलवाने के लिए। तो ये लड़ाई तो हुआ एक सौ उन्नीस सौ इकहत्तर में, लेकिन एग्रीमेंट हुआ एक्चुअली सिक्स जुलाई था वो डेट, जब सॉरी सेकेंड जुलाई 1972, डेट याद नहीं रखना बिल्कुल भी नहीं। Shimla agreement between India and Pakistan कब हुआ, किसके कारण हुआ। इजराइल एक देश के रूप में कब आया मानचित्र पे? एक्चुअली वो 1958 था, सॉरी 1948, क्लियर। वर्ल्ड मैप पे पहली बार देश उजरा, और एक्चुअली यूनाइटेड नेशन ने इसको शामिल किया 1949 में। जी सेवेंटी सेवन सबसे पहला क्वेश्चन, क्या ग्रुप 77 में 77 देश है? भाई बिल्कुल गलत, अभी 134 के आसपास देश है। और कौन कौन देश है? डेवलपिंग कंट्री है, डेवलपिंग, डेवलपिंग यानी हम यहाँ पे बोल सकते डेवलप्ड कंट्री को हटा दो, अंडर डेवलप्ड नहीं, अनडेवलप्ड नहीं, अंडर डेवलपिंग कंट्री हम इसमें बात कर सकते हैं अनडेवलप्ड कंट्री कि ये तो अंडर बहुत नीचे हो गया, इसमें जैसे इंडिया भी है, चाइना भी है, ये सब। ठीक है, मतलब जिस जहाँ पे एग्रीकल्चर तो बी ऑप्शन करेक्ट है, यहाँ पे आपसे डेवलपिंग कंट्री होगा तो भी आसान ऑप्शन है। पता नहीं कौन लोग क्वेश्चन बनाते हैं, कितना अजीब देखते हैं ऑप्शन। चलो क्लियर। बोडोलैंड की मांग, बोडोलैंड की मांग भारत के किस राज्य से संबंधित है? ऑब्वियसली बोडोलैंड की मांग आपको पता है आसाम, पुराना नाम दे रहे हैं आसाम, नया नाम ये वाला ना है। क्लियर। भारत का पहला नगर निगम है, यानी पहली बार म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कहाँ पे स्टैब्लिश की गई थी? तो ये थोड़ा सा यहाँ पे डेट ये गलत लिखा हुआ है, एक्चुअली पहले स्टैब्लिश हुआ था 1688 में मद्रास में, और उसके बाद दो स्टैब्लिश हुआ था 1726 में कलकत्ता में और बॉम्बे में। ये, ये दोनों डेट नहीं है, ये डेट आपको पता है, बैटल ऑफ बक्सर या प्लासी, प्लासी। क्लियर। भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री यानी डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर, और आपको पता है ऐसा वर्ड डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर जैसा वर्ड या ऐसा कोई पोस्ट हमारे संविधान में है ही नहीं, ये थे सरदार पटेल। ये तो डिपेंड करता है प्राइम मिनिस्टर पे। Which state for the first time introduce the three tier panchayati system, और सिर्फ इसका आंसर ये नहीं होगा राजस्थान। राजस्थान में अगर पहली बार पंचायत कहीं पे इंट्रोड्यूस किया था ना, वो भी राजस्थान ही है, चाहे थ्री टू कुछ भी हो। भारत के राज्यसभा के सभापति, जैसे लोकसभा के सभापति कौन से होते हैं? लोकसभा के स्पीकर होते हैं। इसी तरह राज्यसभा के कौन होते हैं? वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। और ध्यान देना, ऐसा नहीं कि कोई राज्यसभा के सभापति चुने जाते, नहीं, जो भी वाइस प्रेसिडेंट बनेंगे ना, सीधा सीधा राज्यसभा के चेयरमैन पे बैठ, बैठ, बैठ जाएंगे। भारत का संविधान का कौन सा अनुच्छेद नागरिकता से जुड़ा है? तो फाइव नहीं है, नहीं है भाई, फाइव से ग्यारह तक ही सिटीजनशिप से जुड़ा है। क्लियर। ये तो थर्टी फाइव फंडामेंटल राइट का लास्ट वाला पार्ट है। चौदह किसका है बताइए भाई? ऑब्वियसली बारह तेरह चौदह राइट टू इक्वालिटी, फोर नहीं पता है, यह है यूनियन एंड टेरिटरी वाले में। क्लियर। यह है फोर्थ, पार्लियामेंट को पावर है कि वो थोड़ा इधर उधर कुछ भी यूनियन और स्टेट से रिलेटेड कोई भी कानून बना सकता है, ये बात लिखा है। पैंतीस में पार्लियामेंट में कोई भी, पार्लियामेंट कोई भी बदलाव कर सकती है, ये बात पावर लिखा है। लेकिन आर्टिकल अनुच्छेद फाइव किससे है? सिटीजनशिप। राज्यसभा के सदस्य, और आप सबको देख लो, राज्यसभा है तीस, पच्चीस किसके लिए है? लोकसभा के लिए, पैंतीस किसके लिए? प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, गवर्नर के लिए, चालीस किसी के लिए नहीं है। पंचायत के लिए कितना है? Twenty one.
निम्न में से किसे संसद को संबोधित, मतलब right to address the parliament, ध्यान देना, right to address the parliament किसके पास होता है एड्रेस करने का? ऑब्वियसली अटॉर्नी जनरल होते हैं। Attorney general highest law officer होते हैं इंडिया के, हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के। और जिस तरह अटॉर्नी जनरल होते हैं ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, उसी तरह हर स्टेट में होते हैं advocate general, advocate general. Clear, कोई दिक्कत नहीं। अटॉर्नी जनरल हमें पता चल गया, और 76 आर्टिकल में लिखा ये भी हमें पता चल गया। और एक और चीज, तो आपको लगेगा भैया ये अगर संसद के किसी भी हाउस को संबोधित कर सकते हैं, किसी इवन लोकसभा राज्यसभा, तो क्या ये वहां पे वोट दे सकते? भाई बिल्कुल नहीं, वोट देने का पावर नहीं, इतना नहीं दे सकते ना इनको। आपको पता है कि बहुत सारे स्टेट को स्पेशल पावर दिया गया है, जैसे 370 में आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर को दिया था जो हटा गया है, हटा दिया गया है। इसी तरह 371 में 10 स्टेट को दिया गया है, उसमें से 370 A B C D E F G H ऐसे ही करके 10 तक। तो 370 ए किसके लिए है? ऑब्वियसली नागालैंड के लिए है। ओके चलो, on which, uh, recommendation legislative council can abolish, ध्यान देना, पावर लेजिस्लेटिव काउंसिल या विधान परिषद को हटाने का पावर सिर्फ और सिर्फ होता है पार्लियामेंट के, लेकिन लेजिस्लेटिव असेंबली इनको बस रिकमेंड कर सकती है, रिकमेंड कर सकती है कि सर हटा दीजिए, क्लियर, और कुछ ज्यादा नहीं है। किसके कार्यकाल में एक, sorry, which of the prime minister है शॉर्टेस्ट टेन्योर, सबसे कम टेन्योर। अगर देखो, अगर यहाँ पे आपको ऑप्शन होता गुलजारी लाल नंदा साहब, तो एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर थे, तो तेरह तेरह दिन के लिए दो बार बने थे। लेकिन एक्चुअल अगर सबसे शॉर्टेस्ट टेन्योर बोले तो 1996 के आसपास बने थे कौन, आपको पता है, बहुत फेमस प्राइम मिनिस्टर जिनका नाम है ए, ए, अटल बिहारी वाजपेयी। क्लियर, बहुत शॉर्ट टेन्योर के लिए बने थे दो बारी, 16 दिन के लिए, सॉरी, नाइनटीन से, नाइनटीन नाइनटी सिक्स में 16 दिन के लिए बने थे। धन विधेयक यानी मनी बिल को इंट्रोड्यूस सिर्फ और सिर्फ कहाँ किया जा सकता है? ऑब्वियसली सिर्फ और लोकसभा में। क्लियर, और राज्यसभा के पास पावर बहुत कम होता है। और एक और चीज कि किसके पास पावर होता है को किसी बिल को, मनी बिल का ठप्पा लगा सकता है, तो ये पावर होता है स्पीकर के पास, जो लोकसभा का हेड नहीं होते हैं उसके पास। किस संस्था के पास संविधान की व्याख्या करने का अधिकार है, इंटरप्रेट करने का अधिकार है? ऑब्वियसली ये है सुप्रीम कोर्ट के पास। पंचायती राज तीनों लिस्ट में से कहां पे शामिल है? स्टेट लिस्ट में शामिल है। राज्यसभा, राज्यसभा धन विधेयक को कितने दिनों तक रोक सकती है? देखो, लोकसभा ने धन विधेयक को पास किया तो लोकसभा के बाद जाता है राज्यसभा में, तो राज्यसभा के पास क्या क्या ऑप्शन है पता है? या तो सिंपल बोल देगा हाँ भाई पास हो गया, सेकेंड केस में क्या बोलेगा? पास तो कर देगा, लेकिन पास करने में के साथ कुछ अमेंडमेंट कर देगा। थर्ड क्या करेगा कि रिटर्न कर सकता है। क्लियर? रिटर्न भी मैक्सिमम फोर्टीन डेज के लिए। थर्ड क्या है? रिजेक्ट। रिजेक्ट करने का पावर बिल्कुल नहीं है, ध्यान देना। मनी बिल में राज्यसभा के पास रिजेक्ट करने का कोई पावर नहीं है। और सिंपल ध्यान देना, पास करना है तो करो, पास करके अमेंडमेंट किया ना तो आपको क्या लगता है लोकसभा इस अमेंडमेंट को मानना पड़ेगा लोकसभा को? भाई बिल्कुल भी नहीं। क्लियर? रिजेक्ट तो कर नहीं सकते। रिटर्न आप 14 डेज के अंदर करना है तो करो, नहीं 14 डेज के अंदर किए, 14 डेज के अंदर पास नहीं किए तो आपका टाइम गया। और 14 डेज से पहले पास करके कौन सा क्या कर, कर लेंगे, मतलब कोई ज्यादा पावर नहीं है, मतलब राज्यसभा के पास बिल्कुल पावर नहीं है। क्लियर? अब देखो बहुत एक्चुअली मैंने अनअकैडमी पे कल एक लेक्चर बताया था, उसमें मैंने क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स के बारे में अच्छे से बताया था। वो टॉपिक था एक्चुअल एक्चुअल इलेक्टोरल रिफॉर्म के बारे में। क्लियर? तो इसमें क्या है कि कौन सी कमेटी अच्छे से स्टडी कर रही थी और मतलब स्टडी करने के लिए उनको रखा गया था, एक कमेटी थी एक्चुअली बोहरा कमेटी। बोहरा कमेटी का क्या काम था पता है? बताइए कि आप बोहरा कमेटी को बोला गया था कि आप नेक्सस बताइए बिटवीन क्रिमिनल पॉलिटिक्स और ब्यूरोक्रेट, इन दोनों के बीच क्या रिलेशनशिप है इसके बारे में बताइए। Who can issue the model code of conduct, कौन इशू करता है इलेक्शन का model of code of conduct? Obviously election commission. Bharat के संसद में क्या क्या होते हैं भाई? तीन चीज होते हैं याद रखना, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। तभी तो बिल दोनों से पास होने के बाद लास्ट में इनके पास जाता है ना भाई। क्लियर? राज्य सरकार के कानूनी सरकार, जैसे आपने देखा सेंट्रल गवर्नमेंट के, केंद्र सरकार के कौन है? अटॉर्नी जनरल। तो इनके कौन है आप बताइए? इनके है अटॉर्नी जनरल तो सेंटर के, इसके है एडवोकेट जनरल। क्लियर? शून्य काल किससे संबंधित है? ऑब्वियसली संसद से, पार्लियामेंट से। सबसे पहले आपको कौन सा कहा था? क्वेश्चन आवर होता है, क्वेश्चन आवर। उसके बाद देखो मेन जब काम स्टार्ट बोलना, बातचीत स्टार्ट होने वाला डिस्कशन, उसके बीच में क्वेश्चन आवर और इसके बीच में जो गैप होता है ना उसको जीरो आवर बोलते हैं। मौलिक कर्तव्य, मैं आपको पिछले ही किसी क्वेश्चन में मौलिक कर्तव्य के बारे में बता दिया था। फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में ऐड किया गया और बाद में क्योंकि इस समय दस ही कर्तव्य ऐड किया गया था, ग्यारहवां कर्तव्य 2002 में ऐड किया गया। वो कौन सा अमेंडमेंट था? वो है eighty six. Clear? How many session in parliament are held in year? पूरे कितने कितने सेशन होते हैं? तो भाई देखो तीन होते हैं जनरली, लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ कि मिनिमम आपको दो करने ही करने हैं। क्लियर? सबसे पुराना उच्च न्यायालय हाई कोर्ट सबसे पुराना कौन है? ये आप सबको पता है, कलकत्ता हाई कोर्ट। क्लियर? भाषा के आधार पर सबसे पहला राज्य ऑब्वियसली आंध्रा, कब? 1953 में। आपको पता है कितना बहस हुआ था। एक एक इंसान थे जो छः ऑलमोस्ट फिफ्टी सिक्स दिन तक आमरण अनशन किए थे। राष्ट्रीय मानवाधिकार ह्यूमन राइट काउंसिल का सॉरी कमीशन का फॉर्मेशन कब हुआ? 1993। मतदान की आयु ऑब्वियसली 18, पहले 21 हुआ करती थी, लेकिन 1889 में, 1989 में ये हो गया 18। क्लियर? चलो तो इतना हम रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में लाऊँगा बहुत जल्दी, और आज ही डेट लिख लीजिए, ये डेट है आज को आपको आ जाएगी ट्वेंटी जनवरी को ही आ जाएगी। मिलते हैं फिर, थैंक यू, बाय बाय। और एक और चीज़, आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जा सकते हो, आप अनअकैडमी पे मुझे फॉलो करना चाहते हो तो कर सकते हो, कर लो आराम से। Bye bye.